सो दोस्तों, मैं आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि आप किस तरीके से क्रेडिट कार्ड का पैसा अपने बैंक अकाउंट में दोस्तों ट्रांसफ़र कर सकते हैं विदाउट चार्जेस। अब दोस्तों मैं देख रहा हूं यूट्यूब पर जो है काफ़ी लोग इस तरीके का वीडियो बनाए हुए हैं, लेकिन दोस्तों जब मैं वीडियो पर क्लिक करता हूं, उस वीडियो को देखता हूं तो मुझे वहां पर देखने के बाद पता चलता है, जब वीडियो को मैं दोस्तों 50% वॉच कर लेता हूं तब जा करके वहां पर पता चलता है कि जो हम पैसा निकाल रहे हैं क्रेडिट कार्ड से उसका दोस्तों यहाँ पर जो है कमीशन लग रहा है और लोग दोस्तों उनको उन्हीं वीडियो को जो है ज़्यादा पसंद करते हैं। तो मैं आपको आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों बिल्कुल एक ऐसा तरीका दोस्तों, जेन्युइन तरीका बताने वाला हूं। और दोस्तों ऐसा तरीका, ये तरीका जो है बिल्कुल अनलीगल नहीं है, बिल्कुल लीगल तरीका है और बिल्कुल सही तरीका है। आपका दोस्तों कार्ड का भी डिटेल जो है कहीं पर भी कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, जैसे कि दोस्तों हम क्रेडिट एप्लीकेशन का यूज़ करके दोस्तों पैसा निकालते हैं क्रेडिट कार्ड से। मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ, किसी भी एप्लीकेशन को दोस्तों मैं ख़राब नहीं कह रहा हूँ, किसी भी एप्लीकेशन को मैं बेकार नहीं कह रहा हूँ, सारे का दोस्तों यहाँ पर मैं बता रहा हूँ। क्रेडिट एप्लीकेशन से भी दोस्तों हम पैसा निकालते हैं और उससे दोस्तों हमारा क्या होता है कि हमें कमीशन वहाँ पर देना पड़ता है। फ़ोनपे से दोस्तों मैंने कुछ दिन पहले पैसा निकाला हुआ था, उसमें भी देना पड़ा था। पेटीएम से भी दोस्तों मैंने पैसा निकाला था, पेटीएम पर भी देना पड़ा था। तो दोस्तों फ़ोन पे पेटीएम हो गया, जैसे कि यहाँ पर सारा चीज़ का हम लोग दोस्तों यहाँ पर यूज़ कर लिए हैं, लेकिन दोस्तों कमीशन जो है हम सभी का वहाँ पर देना पड़ता है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ ना, जिस तरीके से दोस्तों यहाँ पर मैं अभी आपके सामने हज़ार रुपये दोस्तों निकाल करके दिखाऊंगा दोस्तों लाइव प्रूफ के साथ, बैंक अकाउंट में दोस्तों पैसा भी ट्रांसफर करके दिखाऊंगा और एक रुपये का भी दोस्तों कमीशन नहीं लगेगा। तो उसके लिए जो है इस वीडियो को आपको अंत तक देखना पड़ेगा, तभी जाकर के आपको जानकारी पता चलेगा। अगर दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आ जाता है तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे अगर आप पहली बार आए दोस्तों तो इसी तरीके का वीडियो देखने के लिए चैनल को हमारे लाल वाले बटन को दबा के सब्सक्राइब करना, घंटी को ऑल पे क्लिक करना। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले उस एप्लीकेशन का दोस्तों जो नाम है आपको मैं बता देता हूँ नाम, उस एप्लीकेशन का दोस्तों नाम है एफ पे। अब यहाँ पर काफ़ी लोग जो है मुझे कमेंट भी करेंगे, हो सकता है मुझे पता है, ठीक है। यहाँ पर मुझे कमेंट करेंगे कि भाई इसमें साइनअप नहीं हो रहा है, इसमें जो है लॉगिन का प्रॉब्लम आ रहा है और वगैरह वगैरह, यहाँ पर काफ़ी दिक्कत आ रही है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इससे पहले एफ पे एप्लीकेशन का दोस्तों यूज़ करने के लिए आप इससे पहले जो है ट्राई कर चुके हैं और आपका काम दोस्तों नहीं बना है, तो इस वीडियो को जो है बिना स्किप किए देखना, ठीक है, क्योंकि इस वीडियो में सारा प्रोसेस आपको दिखाने वाला हूं। तो सबसे पहले दोस्तों इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। इसका जो लिंक है दोस्तों हमने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, डायरेक्ट आप वहां पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों इस एप्लीकेशन को जो है सबसे पहले डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरीके का आ जाएगा। आ, देख सकते हैं दोस्तों अपना पैसा आपके पास। तो यहाँ पर दोस्तों आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है इनका होम पेज का। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर डाल करके लॉगिन कर लेना है। अब जैसे कि हमारे पास दोस्तों I D F C first bank का क्रेडिट कार्ड है, तो उसी कार्ड का दोस्तों हम पैसा निकालेंगे विदाउट चार्जेस। अब यहाँ पर दोस्तों एक रुपये का भी कमीशन नहीं लगेगा और आपको भी नहीं लगेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आने के बाद जो है जैसे इस एप्लीकेशन में आ जाते हैं, मोबाइल नंबर डाल के लॉगिन कर लेते हैं, नाम वगैरह डाल के। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको थ्री लाइन का एक ऑप्शन मिलेगा। जस्ट दोस्तों सबसे पहले थ्री लाइन में क्लिक करना है और आपको दोस्तों यहाँ पर क्लिक करके ई के वाई सी दोस्तों आपको अपना आधार कार्ड या पैन कार्ड डिटेल डाल करके कर लेना है। अब दोस्तों मैंने जो है यहाँ पर सारा चीज़ कंप्लीट करके रखा हुआ है, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जस्ट यहाँ पर दोस्तों मैं क्या करूँगा, आपको सबसे पहले यहाँ पर पैसा निकालने के लिए यहाँ पर दोस्तों आपको ऐड का एक ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, जस्ट आपको ऐड में क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों जो है आपका अमाउंट दोस्तों निकालने के लिए ऐड में क्लिक करना है। एंड दोस्तों यहाँ पर कितना अमाउंट आप निकालना चाहते हो वो आपको यहाँ पर डाल देना है। जैसे कि मैं हज़ार रुपये डालना चाहता हूँ तो यहाँ पर दोस्तों देख पा रहे होंगे कमीशन जो है दोस्तों चार्जेस जो है जीरो रुपये लग रहा है। लेकिन यहाँ पर बात को अच्छे तरीके से समझना, अच्छे से नहीं देखोगे तो कमीशन लग जाएगा, फिर मुझे मत कहना कमीशन लग रहा है भाई। आपको ऑप्शन वन और ऑप्शन टू दो ऑप्शंस मिलेगा, तो यहाँ पर दोस्तों आपको ऑप्शन टू को गलती से भी सेलेक्ट नहीं करना है, आपको दोस्तों ऑप्शन ऑप्शन वन को ही आपको सेलेक्ट करना है। ऑप्शन टू को मैं सेलेक्ट करता हूँ दोस्तों तो एक हज़ार रुपये में देख सकते हैं पच्चीस रुपये का यहाँ पर मुझे कमीशन लग रहा है। जबकि दोस्तों यहाँ पर मैं दस हज़ार डाल दूंगा ना तो दस हज़ार में देख सकते हैं यहाँ पर मुझे दो सौ पचास रुपये का कमीशन लग रहा है। और इसी चीज़ को दोस्तों सॉरी किधर गया, और इसी चीज़ को मैं दोस्तों यहाँ पर चालीस हज़ार कर देता हूँ तो देख, देख सकते हैं कि चालीस हज़ार रुपये में दोस्तों मुझे यहाँ पर नौ सौ रुपये का कमीशन लग जाएगा। जबकि दोस्तों ऑप्शन वन को हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे ना तो ऑप्शन वन में दोस्तों एक रुपये भी चार्जेस यहाँ पर नहीं लगेगा। तो दोस्तों ऑप्शन टू का क्या काम है, तो ऑप्शन टू का दोस्तों ये काम है कि आप वहाँ पर वॉलेट का पैसा निकाल सकते हैं, मोबीक्विक का पैसा निकाल सकते हैं, इसका सर्विस यहाँ पर आपको मिलता है। तो दोस्तों हमें वहाँ पर उस बात नहीं करना, फिलहाल हमें हज़ार रुपये निकालना है। तो उसके लिए दोस्तों हम यहाँ पर जस्ट क्या करेंगे, हज़ार रुपये अमाउंट डाल दिए हैं, ऑप्शन वन को सेलेक्ट कर दिए हैं। एंड दोस्तों यहाँ पर ऐड मनी में जस्ट हम क्लिक करते हैं। ऐड मनी में दोस्तों क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस निकल के आ जाएगा दोस्तों। आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन शो कर देगा, आपको यहाँ पर देख सकते हैं कार्ड का, जस्ट आपको कार्ड में क्लिक करना है। एंड दोस्तों यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का लिख करके आ जाता है दोस्तों मैसेज। यहाँ पर दोस्तों debit card and credit card दोनों दोस्तों सपोर्टेड है। और प्लस में दोस्तों आप कौन कौन से कार्ड का दोस्तों निकाल सकते हैं पैसा, ये भी यहाँ पर दिखाया गया है। रुपए हो गया, वीज़ा हो गया, मास्टर हो गया दोस्तों, और यहाँ पर जो है आ, मास्टर कार्ड हो गया। और यहाँ पर दोस्तों जो भी आप कार्ड है यहाँ पर आप सारे एक्सेप्टेड है। तो यहाँ पर दोस्तों हम अपना कार्ड का दोस्तों यहाँ पर डिटेल डालेंगे, कार्ड का नंबर डालेंगे, कार्ड होल्डर का नाम डालेंगे, ईयर डालेंगे, सीवीवी डालेंगे एंड दोस्तों यहाँ पर पे में क्लिक करेंगे। एंड दोस्तों आपका जो कार्ड का डिटेल है दोस्तों पूरा हंड्रेड परसेंट सिक्योर यहाँ पर है, किसी प्रकार का कोई खतरा नहीं है। एंड दोस्तों आपके मोबाइल नंबर के साथ दोस्तों जो कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी यहाँ पर डालेंगे एंड प्रोसीड में क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं हमारा I D F C first bank bank यहाँ पर लिख करके भी आ रहा है दोस्तों। और चार्जेस यहाँ पर देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो चार्जेस है दोस्तों टोटल चार्जेस हज़ार रुपये ही लिया जा रहा है। एंड दोस्तों प्रोसीड में क्लिक करेंगे, उसके बाद दोस्तों यहाँ से जो पेमेंट है दोस्तों हमारे वॉलेट के अंदर दोस्तों ऐड कर दिया जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपका अमाउंट ऐड हो जाता है। हालांकि दोस्तों हमने ऐड नहीं किया दोस्तों, यहाँ पर जो है मेरे को पैसे की अभी ज़रूरत नहीं है, मैंने निकाल के रखा हुआ है दोस्तों पैसा। अब यहाँ पर दोस्तों आपका अमाउंट ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों इस पैसे को आपको बैंक में निकालने के लिए आपको जस्ट यहाँ पर एक थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, जस्ट दोस्तों इस पर आपको थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड दोस्तों यहाँ पर आपको एक आईडी दिखेगा दोस्तों, देख सकते हैं इस आईडी पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, फॉरगेट एमपिन में क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पे दोस्तों एक एमपिन भेजा जाएगा, चार अंक का दोस्तों आपको एमपिन होगा, उसी एमपिन से ट्रांजेक्शन आप कर सकते हैं। तो चलिए मैंने फॉरगेट कर दिया है। के बाद आपको होम पेज पे आ जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको पे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर और यहाँ पर दोस्तों आपको अपना जो है यहाँ पर यूपीआई आईडी सेलेक्ट करके यूपीआई आईडी को डाल देना है। यहाँ से दोस्तों पैसा निकाल लेना है।